दोस्तों, आप सबका हार्दिक स्वागत है आपका प्यारा channel AtoZ study point पर। मैं pradeep sir, आज हम क्लास लेके आए हुए हैं BPSC 47 pre exam 2005 का और विथ आंसर के साथ आपको बताएंगे कि सही आंसर कैसे क्या होता है। तो ये फर्स्ट क्वेश्चन की देख रहे हैं, चुंबकीय सुई किस तरफ संकेत करती है, पूरब, पश्चिम, उत्तर या आकाश की तरफ। तो आप आंसर भी जान गए होंगे दोस्तों। करेक्ट आंसर आपके लिए क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा option number C is right answer, यानी चुंबकीय जो होता है ये हमेशा उत्तर दिशा की ओर संकेत करता है, तो ऑप्शन नंबर सी आपके लिए सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं कि लोलक की कालावधि टाइम पीरियड क्या होता है? द्रव्यमान के ऊपर निर्भर करती है, लंबाई के ऊपर निर्भर करती है, या समय के ऊपर निर्भर करती है, या तापक्रम के ऊपर निर्भर करती है। तो आपको सही आंसर बताना है। जल्दी से सही आंसर को बताएं कि हम कौन सा आंसर टिक करेंगे। दोस्तों तो ऑप्शन नंबर बी आपके लिए सही रहेगा कि लोलक की कालावधि जो होती है लंबाई के ऊपर निर्भर करती है। जैसे मान लिया आपका ये झूला है और ये झूलेंगे तो यहाँ पर आपका झूला है, ये ऐसे जाएंगे, फिर ऐसे जाएंगे, फिर ऐसे जाएंगे, फिर ऐसे जाएंगे, तो ये क्या है, ये लोलक की लंबाई पर निर्भर करती है। इस चीज़ को आप याद रखेंगे। इस क्वेश्चन को देख रहे हैं दोस्तों, महासागर में ऊंची जल तरंगें कैसे उत्पन्न होती है? भूकंप से, सूर्य से, तारों से या चंद्रमा से? तो आप तो जान गए होंगे, ये आंसर आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों याद रहे कि महासागर में जब ऊंची ऊंची जल तरंगें उत्पन्न होती है तो वो चंद्रमा से अब चंद्रमा के रीजन पर वो काम करती है। तो ऑप्शन नंबर डी आपके लिए सही रहेगा। भूकंप आंसर नहीं होगा, सूर्य भी नहीं होगा और तारे भी नहीं होगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं कि अम्ल वर्षा होती है, क्या होती है? कारखानों से, पेट्रोल से, कोयला जलाने से या लकड़ी से? तो दोस्तों आप आंसर भी चुन लिए होंगे। तो करेक्ट आंसर होगा जब भी आपका एसिड रन होती है तो वो कारखानों से निकलने वाले धुओं को अवशोषित करती है, तो ये करेक्ट आंसर होगा कारखानों से, यानी कारखाना से जो धुआं निकलता है वो एसिड रन बना देता है। तो ऑप्शन नंबर बाकी आपके लिए गलत रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं दोस्तों कि तालाब में तैरने से मनुष्य की त्वचा जल जाती है, क्या अवरक्त किरण के कारण, क्लोरीन के कारण या उष्मा के कारण या अल्ट्रावायलेट रेज के कारण? तो आपको बताना है सही आंसर क्या होगा। तो दोस्तों आप आंसर जान रहे हैं कि तालाब में अगर कोई मनुष्य तैर रहा है तो उसकी त्वचा जल जाएंगी क्लोरीन के कारण, तो ऑप्शन नंबर बी आपके लिए दोस्तों सही रहेगा। दोस्तों देख नेक्स्ट क्वेश्चन भी आ गया आपके पास कि वैश्वीकरण के पीछे का मुख्य विचार क्या है। तो आपको बताना है राष्ट्रों के बीच मित्रता प्राप्त करना है या अंतर्राष्ट्रीय विवादों को समाधान करना है या आपसी सामान्य दृष्टिकोण रखते हुए समस्त अंतर्राष्ट्रीय समुदाय के साथ कार्य करना है या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों सही आंसर आप चुन लिए होंगे, करेक्ट आंसर होगा option number C is right answer. Question को देख रहे हैं कि भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है, चीफ इलेक्शन कमीशन कौन है? तो J M Lyngdoh, doctor M S Gill, या एस एल शकधर या इनमें से कोई नहीं। तो इसमें यदि देखा जाए तो इसमें से आपका मुख्य चुनाव आयुक्त कोई नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी आपके लिए सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया है आपके पास कि फरवरी 2005 के चुनाव में किस राज्य का चुनाव आयोग के साथ मतगणना की तिथि को लेकर झगड़ा हुआ था? क्या बिहार, पंजाब, झारखंड या इनमें से कोई नहीं? तो आप जल्दी से बता सकते हैं दोस्तों सही आंसर आपके लिए क्या रहेगा। हाँ, आप बता सकते हैं, तो आपके लिए करेक्ट आंसर होगा option number D is right answer. Question की बात अगर करें कि राजा राम मोहन राय द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना की गई थी, कब की गई थी? 1816 में, 1820 में या 1828 में या 1830 में? तो दोस्तों आप आंसर भी चुन लिए होंगे, करेक्ट आंसर होगा आपका option number C is right answer. Next question की बात करें कि संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा परिषद में निम्नलिखित में से कौन सा देश अस्थायी सदस्य नहीं है? जापान, संयुक्त राज्य अमेरिका, ब्रिटेन या फ्रांस? तो दोस्तों जल्दी से बता सकते हैं सही आंसर क्या होगा। तो दोस्तों हाँ, आप बता सकते हैं, करेक्ट आंसर होगा option number A is right answer. दोस्तों आज का क्लास कैसा रहा, वीडियो को पाते ही कमेंट जरूर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you for watching my video.